हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ गेहूं के आटे का हलवा। ये एकदम से टेस्टी और परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएंगे हम आटे का हलवा। हम कोई भी ओकेज़न हो, मतलब हमारे घर में कोई भी मेहमान आ जाए या त्यौहार हो, हम पहले यही बनाते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। तो हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। यहाँ पर हमें चीनी का घोल तैयार करना है। ये मैंने एक कटोरी भर करके चीनी ली है और सेम उसी कटोरी से मैंने ढाई कटोरी भर करके यहाँ पर पानी की ली है। ये क्वांटिटी सेम मतलब इतनी ही लेनी है क्योंकि कोई भी हलवा बनाए उसके लिए एकदम से परफेक्ट है ये हलवा। इसको सिर्फ हमें तब तक उबालना है जब तक कि चीनी अच्छे से इसमें मेल्ट ना हो जाए और इसमें उबाल ना आ जाए। बस इतना ही करना हमें और उसके बाद हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। चाशनी को हम दूसरी साइड रख देते हैं और अब हम कढ़ाई गैस पे रखते हैं और आधी कटोरी भर करके यहाँ पर मैंने घी की ली है। घी को अच्छे से मेल्ट होने के बाद इसमें हम एक कटोरी भर करके गेहूं का आटा डालेंगे। सिर्फ इतना ही आटा डालना हमें इतने घी में, और इसे हम इसको लगातार चलाएंगे। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो पे रखेंगे और इसको चलाते रहेंगे। बाकी का बचा हुआ घी भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। देखिए यहाँ पर एक चम्मच के करीब और घी बचा था, ये भी मैंने इसमें डाल दिया। अभी भी जो आटा हमारा थोड़ा सा सूखा लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा घी और डाल देंगे। एक चम्मच और भर करके इसमें देसी घी का ऐड कर दूंगी और इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार इसी तरह से चलाते रहेंगे। याद रहे हमें इसको छोड़ना नहीं है और नीचे लगने नहीं देना, वरना तो इसका कलर जो है नीचे से डार्क हो जाएगा और हलवे का जो टेस्ट है वो भी अच्छा नहीं आएगा। देखिए कल-, कलर जो है हलवे का थोड़ी सी देर बाद ही चेंज हो गया है। देखिए दिख रहा है ना कि हलवा जो हमारा है अच्छे से घी छोड़ चुका है, एकदम से पतला हो गया है और इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी और ये पता चल जाएगा कि जो हलवा हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हमने जो चाशनी बनाई थी चीनी का घोल, वो इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और लगातार इसको चलाते रहेंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखनी है और थोड़ा-थोड़ा करके याद रखें पानी डालना है और इसको लगातार चलाते रहना। जो हलवा है ये पानी एकदम से परफेक्ट है, इसमें ना ज़्यादा ना कम। हमें यहाँ पर याद रखना पानी जो है थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है और इसको लगातार चलाते रहेंगे। बाकी का बचा हुआ पानी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए यहाँ पर जो हमने बाकी बचा हुआ पानी है वो भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। ये सारा पानी आपको ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही आप इसमें डालोगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे, ये हलवा जो है पा-, पूरा पानी अंदर सोख लेगा और ये एकदम से बढ़िया बनकर तैयार होगा, एकदम से ग्रीसी ग्रीसी देखिए दिखाई दे रहा ना। और ये जो हलवा हमारा कितना अच्छे से कढ़ाई को छोड़ चुका है और हलवे से जो घी अलग हो चुका है और दिखाई दे रहा ना आपको एकदम से ग्रीसी और खाने में बहुत ही टेस्टी। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, कितना अच्छा लग रहा है। आप इसी तरह से हलवा बनाइए और खाइए और मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर आप इसे और भी हेल्दी बनाना चाहते हैं, आप इसमें काजू, बादाम, किशमिश जो आपकी इच्छा हो वो इसमें डाल सकते हैं। अगर आप इसे गेस्ट वगैरह के लिए बना रहे हो तो इसमें काजू, बादाम, गोला कस करके भी डाल सकते हो। ये हलवा हमारा अब अच्छे से परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है। अब इसको हम सर्व करते हैं। देखिए, पाँच मिनट बाद जैसे ही मैंने इसको गैस को बंद करके छोड़ दिया था, घी अलग हो गया हलवे से दिखाई दे रहा है। देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ कितना खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको। हलवा एकदम से बढ़िया बनकर दिया। आटे का हलवा हम कोई भी ओकेज़न हो बनाते हैं इसको, तो बनाइए, खाइए और मेरे साथ शेयर कीजिए। इसे आप कोई भी बिगनर हो वो भी आसानी से बना सकता है। और आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा। Thank you, bye.